हेलो गाइस, आपका मेरे चैनल SMARTSTUDY में स्वागत है। आज हम डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन की तरफ से दी जाने वाली वर्कशीट नंबर 21 करेंगे, जो कि class6 की है और सब्जेक्ट है साइंस। ये वर्कशीट 17 सितंबर 2021 की है। तो आइए देखते हैं आज की वर्कशीट इलेक्ट्रिसिटी। आज की वर्कशीट में हम रिवीजन करने वाले हैं, जो भी अभी तक हम समझ चुके हैं उसका रिवीजन करेंगे। तो देखो क्या कहा गया है, electricity, the presence of electric charge और flow of electric current within electric circuit और electric wire is known as electricity. देखो इलेक्ट्रिसिटी किसे कहा जाता है, जब भी इलेक्ट्रिक चार्ज का फ्लो होता है, इलेक्ट्रिक जो चार्ज है या करंट है उसका फ्लो होता है, उसे हम क्या कहते हैं, इलेक्ट्रिसिटी कहते हैं। The various thing use of the electric circuit, और इलेक्ट्रिसिटी को फ्लो कराने के लिए बहुत सारी जो वेरियस थिंग्स चाहिए होती हैं, अलग अलग चीज़ें चाहिए होती है, जिससे कि क्या होगा, इलेक्ट्रिसिटी फ्लो करेगी। Each of this has its separate symbol, और उनका क्या किया गया, हर एक अलग अलग सिंबल बनाया गया है, एंड देयर आइडेंटिफिकेशन, और उनकी अलग आइडेंटिफिकेशन है। As show there in the following picture, यहाँ पर हमें पिक्चर में दिखाया गया है, हम इसे अच्छे से पहले भी समझ चुके हैं, लेकिन अभी और अच्छे से इसे समझते हैं। देखो क्या कहा गया है, कनेक्टिंग वायर, वायर को हम किस तरह से दिखाते हैं, इस तरह से हम वायर को सिंबल करते हैं। इसके बाद क्या है, स्विच ऑन की पोजीशन। स्विच ऑन की पोजीशन में क्या होता है, देखो ये दो पॉइंट्स दिए जाते हैं, उनको जब कनेक्ट कर दिया जाता है तो उसे हम क्या कहते हैं, स्विच ऑन की पोजीशन। बल्ब किसे कहा जाता है, देखो ये इस कंडीशन जब इस तरह से हम पिक्चर बनाते हैं, ये बल्ब का क्या है, सिंबल है। सेल क्या कहा जाता है, जब एक सेल यूज किया जाता है जिसका एक सिरा कैसा है पॉजिटिव और एक कैसा है नेगेटिव। स्विच ऑफ कंडीशन, देखो अभी हमने यहाँ पे स्विच ऑफ ऑन समझा था, जब इसको क्या कर दिया जाता है, कनेक्ट कर दिया जाता है, तब तो क्या हो जाता है, ये स्विच ऑन कंडीशन हो जाता है। लेकिन जब यहाँ से कनेक्शन हटा दिया जाता है, ये देखो हटा दिया ना, इसे हम क्या कहते हैं, स्विच ऑफ की कंडीशन। और बैटरी क्या है, जब दो या दो से अधिक सेलों को हम जोड़ देते हैं, देखो ये एक सेल लिया, फिर दूसरा, तीसरा, तो इस कंडीशन को हम क्या कहेंगे, इसे हम बैटरी कहेंगे। अब इसे समझते हैं। इलेक्ट्रिक सेल, देखो क्या कहा गया है, electric cell a device which convert chemical energy to electric energy. देखो क्या कहा गया कि केमिकल जो सेल है उसके अंदर क्या होते हैं, कुछ केमिकल्स होते हैं जिसकी वजह से इलेक्ट्रिक प्रोड्यूस होती है। तो क्या कहा गया कि केमिकल एनर्जी को किस में किया गया है, कन्वर्ट इलेक्ट्रिक एनर्जी में। All electric cells have two terminals, her electric cells के पास में क्या होते हैं, टू टर्मिनल होते हैं, एक होता है पॉजिटिव, एक होता है negative. Battery, a combination of two और more cell which has both positive and negative terminal one side. देखो क्या कहा गया है कि ऐसी दो या दो से अधिक जब हम सेल्स को आपस में कनेक्ट कर लेते हैं या कॉम्बिनेशन बना लेते हैं तो उसे हम क्या कहते हैं, उसे हम बैटरी कहते हैं। Bulb, a device which convert electric into light. देखो एक इलेक्ट्रिसिटी को लाइट में कन्वर्ट करने वाली डिवाइस को हम क्या कहते हैं, बल्ब कहते हैं। आपने देखा है बल्ब से क्या होती है, लाइट होती है। It is filled of argon gas, इसके अंदर कौन सी गैस भरी होती है, आर्गन गैस भरी होती है। उसका फिला, इसके अंदर एक फिल, देखो ये आपने बल्ब देखा होगा, इसके अंदर इस तरह से तार होता है, तो यहाँ पे कौन सी गैस भरी है, आर्गन गैस भरी है, और यहाँ पे जो फिलामेंट है वो किसका बना होता है, टंगस्टन का बना होता है।
आगे देखो क्या कहा गया है, Electric circuit, current mean the flow of electricity. देखो करंट का मीनिंग क्या है कि जब इलेक्ट्रिसिटी पास हो रही है तो उसे हम क्या कहते हैं, करंट कहते हैं। Electric current flow throughout the wire from the cell positive terminal to negative terminal. तो देखो ये इसका पॉजिटिव टर्मिनल है, ये नेगेटिव टर्मिनल है, तो करंट किस तरह फ्लो करेगा, इस डायरेक्शन में करंट क्या करेगा, फ्लो करेगा, पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ। Electric current the close path along with the electric current can flow. देखो क्या कहा जाता है, electric circuit the close path along with the electric current flow. अगर उसका पाथ को हम क्लोज कर देंगे तो क्या होगा, इलेक्ट्रिक करंट पास नहीं होगा। इलेक्ट्रिक स्विच क्या कहा जाता है, it is simple device that are either break और द। अब देखो इलेक्ट्रिक स्विच क्या करेगा, आपका घर का स्विच क्या करता है, लाइट ऑन करता है, लाइट ऑफ करता है। वो क्या करता है, इलेक्ट्रिक करंट को पूरा कर देता है, सर्किट को जो सर्किट होता है हमने देखा था, या उसको क्या कर देता है, इनकम्प्लीट कर देता है। और जब हम इलेक्ट्रिक करंट की बात करते हैं तो वो एक क्लोज पाथ होता है, मतलब देखो सारे सिरे आपस में जुड़े हुए हैं, कुछ भी इस तरह से खुला नहीं है। अगर इस तरह से होगा तो इलेक्ट्रिक करंट पास नहीं होगा। उसके बाद देखो क्या है, कंडक्टर और इंसुलेटर। देखो कंडक्टर और इंसुलेटर क्या होते हैं, और material that allow the electricity current pass through them. ऐसा मटेरियल जो क्या करता है, अपने में से इलेक्ट्रिसिटी को पास होने देता है, उसे हम क्या कहते हैं, कंडक्टर कहते हैं। जैसे कि सिल्वर, गोल्ड, कॉपर, स्टील और सी वाटर, ये सब क्या है, अपने में से करंट को पास होने देते हैं, इसीलिए हम इन्हें कंडक्टर कहते हैं। और इंसुलेटर क्या है, जो अपने में से करंट को पास नहीं होने देता, जैसे कि rubber, glass, oil, diamond and dry wood, ये क्या करेंगे, अपने में से करंट को पास नहीं होने देंगे। ये सब हम अच्छे से समझ चुके हैं, बस रिवीजन करना है आज। Electric fuse, When a charge amount of electricity pass from a fuse, it get burned and break and thus stop to the flow of the excess of the current of electricity current. देखो क्या कहा गया है कि आपके घरों के अंदर फ्यूज़ लगा होता है इस तरह से, यहाँ पे क्या है, आपके मेन जो आपका सप्लाई है वहाँ से सप्लाई आ रही है, उसके बाद आपके घर के अंदर जाती है। कभी-कभी क्या होता है, बहुत तेज़ लाइट, बहुत तेज़ इलेक्ट्रिसिटी आती है, उसकी वजह से क्या है, ये जो तार है, ये जो वायर है, ये ब्रेक हो जाता है, जिससे कि आपके घर के अंदर लाइट नहीं जाती उतनी तेज़, और आपके घर के जितने भी, अ, फ्रिज, टीवी, ये सब चीज़ें हैं वो क्या हो जाती है, बच जाती है ख़राब होने से। The excess current will not reach up the electricity equipment like TV, fan, washing machine. These will be safe from the excess electricity. ये क्या होते हैं, एक्सेस इलेक्ट्रिसिटी से बच जाते हैं। The fuse is made up of very thin metallic wire act as a safety device. ये क्या है, एक मेटेलिक वायर है जो क्या है, एक सेफ्टी डिवाइस है electric equipment for the excess current, जो कि क्या करता है, एकदम तेज़, अ, जो इलेक्ट्रिसिटी आती है उससे हमारे घर के बाकी जो इक्विपमेंट है उन्हें बचाता है। अब यहाँ पे हिंट दिया गया है, a bulb become fused when it is a metallic filament, जो किसका बना हुआ है, टंगस्टन का बना हुआ है, get burn and broken due to the excess electric current. देखो हमने देखा था कि ये क्या है, बल्ब है, और यहाँ पे क्या है, टंगस्टन का क्या बना हुआ है, एक मेटेलिक फिलामेंट बना हुआ है। जब कभी ये टूट जाता है, ये फिलामेंट देखो इस कंडीशन में टूटा हुआ है ना, तो जब इस टूट जाता है तो क्या है, जो हमने देखा था करंट फ्लो का जो हमने समझा था वो पूरी तरह से यहाँ से शुरू होकर यहाँ तक नहीं पहुँचेगा, पूरा फ्लो नहीं बनेगा, तो वो क्या होगा, बल्ब नहीं जलेगा। And thus the electric current can pass through the between two terminals, this will stop the bulb to glow and give light. तो क्या होगा, जब टर्मिनल पूरा कंप्लीट नहीं होगा, जो करंट है वो फ्लो पूरा नहीं होगा, तो जो बल्ब है वो नहीं ग्लो करेगा। तो ये थी आज की वर्कशीट। वर्कशीट कंप्लीट करके अपने टीचर से चेक करवाइए। Thank you.